हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक खतरनाक खबर निकल करके आ रही है एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Indian Oil कॉरपोरेशन और ICICI Bank के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Savita oil technologies limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है एस ओ टी एल। अभी ड्यूरिंग the market मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, लगभग अभी दो ढाई बज रहा है एंड अभी करंटली कंपनी का जो शेयर है साढ़े आठ परसेंट की बड़ी गिरावट हमें दिखा चुका है और कंपनी के शेयर का जो करंट प्राइस है फाइव हंड्रेड एंड इलेवन रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो सविता ऑयल टेक्नोलॉजीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में चार रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू हमें अच्छा देखने को मिल जाता है, बट कंपनी के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स हैं वो एक्सपेक्टेशन से काफी कम आते हुए देखने को मिले। इसी चलते कंपनी के शेयर के अंदर में एक अच्छा खासा करेक्शन हमें देखने को मिला। बाकी रही बात डिविडेंड की, तो इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है श्रेयांस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है S H R E Y A N I N D. Currently company का जो शेयर है साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा करेक्ट हो चुका है and two hundred and thirty two rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो श्रेयांस इंडस्ट्रीज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीन रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। और साथ ही साथ में तो फाइनल डिविडेंड था, इसके साथ कंपनी ने एक स्पेशल डिविडेंड भी अनाउंस किया है जो कि रहेगा टू रुपीस का। तो टोटल में आप लोगों को पांच रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। फिर चाहे बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हों, हर एक शेयर पे आपको पांच रुपए का डिविडेंड मिल जाएगा। डिविडेंड वैल्यू अपने आप में काफी ज्यादा शानदार है। बस क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के चलते इस कंपनी के शेयर पे भी हमें करेक्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन ये शॉर्ट टर्म करेक्शन है, एक दो दिन तक चल सकता है। उसके बाद काफी हाई चांसेस हैं शेयर प्राइस आपको वापस से बाउंस बैक करता हुआ देखने को मिल जाए। बाकी डिविडेंड को देने की ex date record date upcoming में है, जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है India tourism development corporation limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है I T D C. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का शेयर करंटली आठ परसेंट की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है और सिक्स हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू पॉइंट फाइव टू रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में टू रुपीज फिफ्टी टू पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा।
और इसको देने की भी ex date record date upcoming में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसी एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है आइशर मोटर्स लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है E I C H E R M O T. Currently company का जो शेयर है एकदम फ्लैट ट्रेड हो रहा है और अभी करंटली 4653 रुपीस के ऊपर में शेयर प्राइस चल रहा है। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो आइशर मोटर्स ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 51 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में 51 रुपीस का डिविडेंड दिया जाएगा, जो कि नो डाउट काफी अच्छा डिविडेंड है। बाकी इसको देने की भी ex date record date upcoming में है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है बेलेक्सी फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है B A L A X I. Currently company का जो शेयर है ढाई परसेंट से ज्यादा करेक्ट हो चुका है और 583 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो बेलेक्सी फार्मास्यूटिकल्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में 10 शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच-पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। हालांकि ये अनाउंसमेंट काफी पुराना है, बट अभी जो है कंपनी ने stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है, जो कि थर्टीएथ ऑफ मे यानी कि 30 मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Bharat petroleum corporation limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है बीपीसीएल। भारत पेट्रोलियम का जो शेयर है लगभग 2% करेक्ट हो चुका है सोफार और 606 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो बीपीसीएल ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस करके रखा है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे, because आपके पास में जितने भी शेयर्स होंगे उतने ही शेयर्स का आपको Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जून यानी कि 22 जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ICICI bank limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है ICICI BANK। Currently company का जो शेयर है लगभग 1% की तेजी दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है और 1127 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। अब ICICI Bank की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ रही है। बेसिकली यहाँ पे कोटक सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने कोटक सिक्योरिटीज का नाम डेफिनेटली सुना होगा। कोटक सिक्योरिटीज ने जो है ICICI Bank के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो one thousand one hundred and seventy five rupees का दिया है। तो लगभग ग्यारह सौ सत्ताईस रुपए से लेकर के ग्यारह सौ पचहत्तर रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे कोटक सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है ICICI Bank के शेयर के अंदर में। अब देखा जाए टारगेट काफी छोटा है एंड काफी इजीली आपको शॉर्ट टर्म के अंदर में ही अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। ICICI Bank भी काफी जाना माना और काफी दिग्गज बैंक है, सभी को पता है, फंडामेंटली फाइनेंशियली भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है, तो आपको काफी इजीली ये टारगेट अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली ICICI Bank के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Indian Oil Corporation Limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है आईओसी। करंटली आईओसी का जो शेयर है लगभग 0.5% का एक छोटा सा करेक्शन हमें दिखा रहा है और वन फिफ्टी एट रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। अब यहाँ पे Indian Oil कॉर्पोरेशन की तरफ से भी एक बड़ी अपडेट आ रही है। बेसिकली मोतीलाल ओसवाल करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इवन share market पे भी लिस्टेड है and I am damn sure आप लोगों ने भी मोतीलाल ओसवाल का नाम सुना ही होगा। अब मोतीलाल ओसवाल ने जो है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो वन हंड्रेड नाइंटी फाइव रुपीस का दिया है। तो लगभग वन फिफ्टी एट रुपीस से लेकर के वन नाइंटी फाइव रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल एक्सपेक्ट करके चल रहा है Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर के अंदर में। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं टारगेट तो आपके लिए शॉर्ट टर्म के लिए ही दिया गया है, बट क्योंकि शॉर्ट टर्म में मार्केट की अनसर्टेनिटी को हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते तो ज्यादा से ज्यादा आप मिड टर्म तक का व्यू ले सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म के अंदर में ये वन नाइंटी फाइव रुपीस का टारगेट आपको अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। कंपनी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी स्ट्रांग है, पीएसयू यूनिट होने की वजह से गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर का ट्रस्ट बना रहता है। साथ ही साथ में कंपनी के पास रिजर्व्स भी भरपूर मौजूद है, जिसके थ्रू कंपनी अच्छा खासा डिविडेंड हर बारी अनाउंस करती है। और दूसरी चीज ये, काफी लोग इस चीज में कंफ्यूज थे, भैया ये जो कंपनी है पेट्रोलियम सेक्टर में काम करती है, पेट्रोल डीजल के अंदर में काम करती है और आने वाला टाइम तो एवोल्यूशन है, ईवी एवोल्यूशन है, तो कैसे कंपनी सस्टेन कर पाएगी। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, Indian Oil कॉर्पोरेशन जो है अब काफी अच्छे लेवल्स के ऊपर में ईवी चार्जर्स की डील कर चुका है एंड आने वाले टाइम के अंदर में, नियर फ्यूचर के अंदर में आपको Indian Oil कॉर्पोरेशन के फ्यूल पंप्स के ऊपर में पेट्रोल डीजल के अलावा ईवी चार्जर्स और साथ ही साथ में सीएनजी पंप्स भी देखने को मिलेंगे। यानी कि ईवी चार्जर्स और सीएनजी पंप्स भी यहाँ पे, अ, Indian Oil कॉर्पोरेशन अपने एग्जिस्टिंग पंप्स के अंदर में इंक्लूड करेगा। यहाँ पे ईवी चार्जर्स के लिए नए नए स्टार्टअप से ऑलरेडी Indian Oil कॉर्पोरेशन बात कर रहा है। और वहीं बात करें अगर सीएनजी गैस की, तो इसके लिए ऑलरेडी कंपनी एक और पीएसयू यूनिट के साथ में डील कर चुकी है। All over company fundamentally financially काफी स्ट्रांग है, फ्यूचर अभी भी काफी अच्छा नजर आता है। डेफिनेटली Indian Oil कॉर्पोरेशन के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा एंड इसको बिल्कुल भी मिस आउट मत कीजिएगा। बाकी Indian Oil कॉर्पोरेशन और ICICI Bank के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.